Hello friends, welcome back to my channel. अस्सलाम वालेकुम। आई होप कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। तो फ्रेंड्स, आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ Delhi ke mashhoor, बहुत ही टेस्टी, बहुत ही लाजवाब ram laddoo की रेसिपी। कुछ लोग ram laddoo कहते हैं, कुछ लोग लड्डू मसालेदार, तो हर जगह पर अलग-अलग नामों से बुलाया जाता है, पहचाना जाता है ram laddoo को। तो ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और बहुत ही बढ़िया और एकदम चटपटे बनकर तैयार होते हैं। और ये लड्डू आप किसी भी फेमस जगह खाइए या फिर किसी रेडी वाले के यहाँ से, वहाँ पर भी गर्मा गर्म लड्डू को जब सर्व करते हैं और उसके ऊपर से थोड़ी सी मूली और ऊपर से चटपटी चटनी डालकर वही मज़ा आ जाता है। तो फिर चलिए फ्रेंड्स, ऐसे लड्डू बनाने के लिए हमें किन किन चीज़ों की ज़रूरत पड़ेगी, आइए एक बार देख लेते हैं। भाई मेरे तो मुंह में पानी आ रहा है। तो फिर फ्रेंड्स चलिए अब जल्दी से गर्मा गर्म लड्डू को बनाते हैं और जल्दी से एंजॉय करते हैं लड्डुओं को। तो फ्रेंड्स, लड्डू बनाने के लिए सबसे पहले मैंने यहाँ ली है, तो यहाँ मैंने ram laddoo बनाने के लिए ली है मूंग की धुली हुई दाल। इसको मैंने कप से मेज़र किया था, तो ये 1 कप दाल है। और यहाँ आधा कप मैंने यहाँ ली है चने की दाल। चने की दाल और मूंग की दाल को मिलाकर ही लड्डू बनाए जाते हैं और बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट, बहुत ही स्पॉन्जी, बहुत ही टेस्टी लड्डू बनकर तैयार होते हैं। तो इन दोनों दालों को मैंने पानी डालकर लगभग 5 से 6 घंटे के लिए रख देंगे, जिससे कि हमारी दाल अच्छे से फूल जाए। तो फ्रेंड्स चलिए तब तक हम चटनी बना करके तैयार कर लेते हैं। तो चटनी बनाने के लिए यहाँ मैंने लिए हैं 2 टेबल स्पून भर के सेव। इन्हें आप डालिएगा ज़रूर, क्योंकि इन्हें डालने से हमारे चटनी में थिकनेस अच्छी आती है। हमने प्याज का यूज़ बिल्कुल भी नहीं किया है, तो इस वजह से सेव, पापड़ी या बूंदी आप कोई भी इसमें यूज़ कर सकते हैं। और यहाँ मैंने 5-6 hari mirch ली हैं, 3 मैंने यहाँ नींबू लिए हैं और 1 कप भर के धनिया और पुदीना लिया है। और यहाँ सबसे मेन ingredients जो है वो है muli ke patte। इस चटनी में muli ke patte बहुत ही ज़रूर डाले जाते हैं, क्योंकि इससे जो हमारी चटनी है बहुत ही टेस्टी बनती है और एकदम जैसे बाज़ार में ram laddoo मिलते हैं ना, बिल्कुल वैसी वाली चटनी हमारी बनकर तैयार होती है। तो यहाँ मैंने 2 मूली ली हैं, इनको मैंने आधे आधे टुकड़ों में करके रखा हुआ है। इनको मैंने अच्छे से छील लिया है वॉश करके। इन मूलियों को हम कद्दूकस करेंगे और इसे हम बाद में यूज़ करेंगे। तो अब हम लेंगे एक मिक्सी जार और इसमें अब हम डालेंगे hari mirch, धनिया और पुदीने के पत्ते, muli ke patte भी हम इस वक्त ऐड कर देंगे। इनको मैंने अच्छे से वॉश करके रखा हुआ था। और इसी वक्त हम इसमें नींबू भी निचोड़ देंगे। तीनों नींबू को हम इसी तरह इसमें ऐड कर देंगे। अब हम इसमें ऐड करेंगे सेव जो हमने लेकर रखे थे, सेव भी हम इसमें ऐड कर देंगे। बहुत ही बढ़िया टेस्ट और बहुत ही ज़्यादा अच्छी थिकनेस आती है इससे चटनी में। और अब हम इसमें ऐड करेंगे आधा टेबल स्पून zeera, आधा चम्मच namak। namak आप अपने स्वाद के अनुसार डालें। अब हम इसमें ऐड करेंगे 3-4 टेबल स्पून भर के pani, जिससे कि हमारी चटनी की जो थिकनेस है वो एकदम परफेक्ट रहे। और अब हम चटनी को अच्छे से ग्राइंड कर लेते हैं। तो चटनी हमारी पिस चुकी है, आप देख सकते हैं कितनी बेहतरीन, एकदम मार्केट जैसा बढ़िया कलर और एकदम बढ़िया थिकनेस, बहुत ही टेस्टी हमारी चटनी बनी है। इसमें से बहुत ही बढ़िया लाजवाब खुशबू भी आ रही है। तो फ्रेंड्स अब हम चटनी को रख देते हैं साइड में। और हमने जो मूली ली थी, एक कद्दूकस की मदद से हम मूली को अच्छे से घिस लेंगे।
कद्दूकस करने के बाद मूली कुछ इस तरह की दिखेगी। तो सारी मूली को हम इसी तरह से कद्दूकस करके रखेंगे। तो फ्रेंड्स, अब चलिए अब हम चलते हैं ram laddoo बनाने की तरफ। तो यहाँ मैंने जो दाल रखी थी पाँच से छः घंटे के लिए, वो दाल हमारी सोख हो चुकी है और इसका पानी मैंने निकाल दिया है, एकदम ड्राई हो गई है दाल। तो अब हम इसे मिक्सी जार में डालकर अच्छे से ग्राइंड करेंगे और दाल को हम पीस लेंगे। और दाल को पीसते वक्त हमें ध्यान रखना है कि हमें इसमें पानी उतना ही डालना है जितनी की हमें ज़रूरत हो। तो फ्रेंड्स, हमारी दाल पीस करके तैयार हो चुकी है और अब हम इसे चम्मच की मदद से या हाथ की मदद से इसे अच्छे से फेंट लेंगे कम से कम पंद्रह से बीस मिनट। तो पंद्रह से बीस मिनट के बाद हमारी जो दाल है वो कुछ इस तरह की दिखेगी। जब हम दाल को फेंटते हैं तब इसमें एक ईयर टाइप हो जाती है और दाल हमारी थोड़ी फ्लफी हो जाती है। तो अब हम इसमें ऐड करेंगे नमक। नमक आप अपने स्वाद के अनुसार डालें। मैंने यहाँ एक चम्मच से थोड़ा सा कम नमक का यूज़ किया है और मैंने यहाँ कुछ हरे धनिए की पत्तियाँ भी इसमें काट कर डाली हैं। और दो पिंच के करीब हम इसमें ऐड करेंगे हल्दी। हल्दी से इसका जो कलर है बहुत ही बढ़िया, एकदम मार्केट वाला कलर आता है। हल्दी इसमें ऑप्शनल है, आप चाहें तो डालें वरना आप स्किप भी कर सकते हैं। और अब हम सारी चीज़ों को हाथों की मदद से इस तरह से मिक्स कर लेंगे और मिक्स करने के बाद इसे 10 से 15 मिनट के लिए लगभग और फेंटेंगे हाथों से। इस तरह से एक ही डायरेक्शन में आप हाथों को चलाते हुए अच्छे से इसे फेंटें, जिससे कि हमारी जो दाल है वो बहुत ही बढ़िया और भी ज़्यादा फ्लफी हो जाएगी और हमारे जो लड्डू हैं बहुत ही बढ़िया एकदम सॉफ्ट बनकर तैयार होंगे। लेकिन इस प्रोसेस को हमें कंटिन्यूसली करते रहना है, बिल्कुल भी छोड़ना नहीं है। अगर छोड़ देंगे तो सारी मेहनत बेकार हो जाएगी और हमारे जो लड्डू हैं वो बिल्कुल भी अच्छे नहीं बनेंगे। दाल को लगातार फेंटते हुए 10 से 15 मिनट हो चुके हैं और अब आप देख सकते हैं हमारी दाल की कंसिस्टेंसी किस तरह की है और इसी तरह की हमें दाल चाहिए। तो अब हम इसे ढककर 10 मिनट के लिए रख देंगे और अब हम गैस का फ्लेम ऑन करेंगे और गैस पर कढ़ाई रखेंगे। कढ़ाई में मैंने पहले से ही रिफाइंड oil डालकर रखा हुआ है और अब हम इसे अच्छे से गर्म होने देंगे। oil को हम एक बार चेक कर लेंगे हाथ से कि इसकी जो हीट है वो कितनी है और अब हम इसमें थोड़ा सा पोर्शन लेंगे दाल का और इसमें डालकर चेक कि तेल हमारा गर्म है कि नहीं, जैसे कि हमें चाहिए। तो तेल में डालने के बाद में हमारा जो लड्डू है वो एकदम अच्छे से फूल गया है और आप देख सकते हैं एकदम बढ़िया तरीके से हमारा तेल भी गर्म है। तो हमें इसी तरह का जो तेल है वो गर्म चाहिए। तो चलिए फ्रेंड्स, अब हम बनाना शुरू करते हैं। तो यहाँ हमारा तेल गर्म हो चुका है और अब हम इस तरह से थोड़ा थोड़ा सा पोर्शन लेके और तेल में डालते जाएंगे और हमारे जो लड्डू है गोल गोल बनकर तैयार हो जाएंगे। तो जितना हमारा oil है उतना हम इसमें लड्डुओं को डाल देंगे। इसमें हमें लड्डुओं को गोल करके डालने की कोई भी ज़रूरत नहीं होती। हमारी जो दाल है अच्छे से हम उसे फेंटते हैं, बस वही हमारी जो मेहनत है वो यहाँ रंग लेकर आती है। क्योंकि हमारी दाल अगर अच्छे से फेंटी हुई होती है और अब जब हम उसके लड्डू बनाते हैं तो oil में डाल जाने के बाद वो अपने आप ही अपनी गोल शेप ले लेती है और हमारे लड्डू बहुत ही बढ़िया से बनकर तैयार होते हैं। तो हम लो टू मीडियम फ्लेम पर लड्डुओं को अच्छे से सेकेंगे और आप देख सकते हैं कुछ लड्डुओं का जो है वो कलर चेंज होने लगा है और लाइट गोल्डन कलर के हमारे जो लड्डू हैं वो कलर आ रहा है इसमें तो हमें इसी तरह का कुछ कलर चाहिए। तो लो टू मीडियम फ्लेम पर कम से कम सात आठ मिनट हमें लगेंगे इन लड्डुओं को फ्राई करने में, क्योंकि हम लो फ्लेम पर करेंगे। तो यहाँ देखिए छः से सात मिनट हो चुके हैं और हमारे लड्डू बन करके एकदम तैयार हैं, बढ़िया से सिक चुके हैं। तो अब हम इसे एक प्लेट में निकाल लेंगे। तो फ्रेंड, इसी तरह से हम सेम प्रोसेस से दोबारा से लड्डू को oil में डालेंगे और डालने के बाद इन्हें अच्छे से फ्राई करेंगे और अच्छे से फ्राई करने के बाद हम इन्हें निकाल लेंगे जब इनका जो कलर है अच्छे से लाइट गोल्डन कलर का हो जाएगा। तो ये देखिए हमारे लड्डू सिककर तैयार हैं। तो फ्रेंड्स, आप सोच रहे होंगे कि दोबारा से जो सिके हुए लड्डू हैं वो मैंने oil में क्यों डाले, तो आपने देखा होगा जब आप लड्डू को लेने जाते हैं तो वो जो भैया होते हैं लड्डू वाले, वो दोबारा से फ्राई करके लड्डुओं को सर्व करते हैं। तो बस मैंने भी इसी तरह से इसको दोबारा से oil में डाला है और इसे दोबारा से डाल कर अच्छे से फ्राई करके उसके बाद मैं इन्हें सर्व करने वाली हूँ, जिससे इनकी क्रिस्पीनेस और बढ़ जाती है और बहुत ही स्वादिष्ट हमारे लड्डू हो जाते हैं। तो दोबारा से भी हमारे लड्डू फ्राई हो चुके हैं और अब हम इन्हें निकाल कर अच्छे से सर्व करेंगे। तो फिर ये देखिए कितने बढ़िया हमारे लड्डू बनकर तैयार हो गए हैं। तो अब हम इन्हें सर्व करेंगे। तो सबसे पहले हम प्लेट में लड्डुओं को लगाएंगे इस तरह से और अब हम इस पर डालेंगे मूली, जो हमने मूली घिस कर रखी थी। इन मूलियों में मैंने muli ke patte को भी बारीक काट कर थोड़ा सा डाल दिया था, जिससे कि ये दिखने में बहुत ही बढ़िया लगते हैं। और अब हम इसमें डालेंगे हरी chatni, और अगर आप इसमें रेड वाली chatni खाना पसंद करते हैं तो आप वो भी इसमें डाल सकते हैं इस तरह से, वरना ग्रीन ग्रीन chatni के साथ भी ये लड्डू बहुत ही टेस्टी लगते हैं। तो हमारे लड्डू बन करके तैयार हैं। तो फ्रेंड्स, आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। यकीन मानिए सबको बहुत ही ज़्यादा पसंद आएंगे, बहुत ही टेस्टी, एकदम मार्केट जैसे, एकदम बाज़ार जैसे हमारे जो लड्डू हैं वो बनते हैं, बहुत ही टेस्टी होते हैं। बच्चों को क्या, बड़ों को क्या, सभी को बहुत ही पसंद आते हैं। और जब चीज़ों को हम घर में बनाकर खाते हैं और खिलाते हैं तो वो हेल्थी भी हो जाती हैं और इसमें मिलावट की तो कोई गुंजाइश ही नहीं होती। तो आप इन्हें बनाकर घर में एंजॉय कीजिए और मुझे कमेंट करके बताइए कि आपको मेरा ये वीडियो कैसा लगा। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलिए। और साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस कीजिए, जिससे कि मेरी आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे और आप जल्द से जल्द मेरे वीडियो को देख पाएँ। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय, अल्लाह हाफिज़।